Hello, hi everyone, welcome to Poojaacademy. तो आज क्लास ट्वेल्थ के सेक्शन ए में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं, मैथ का पेपर हुआ था बच्चों तुम्हारा, तो सिर्फ किसको डिस्कस करने आया हूँ मैं आज? सेक्शन ए को। तो सर सेक्शन बी और सी कहाँ गए? <laughs> सेक्शन बी और सी भी डिस्कस किया जाएगा, बट मैं इसकी मल्टीपल वीडियोस बनाऊंगा। पहली वीडियो में सेक्शन ए को डिस्कस करूंगा, फिर अगली वीडियो में सेक्शन बी को, फिर सी को और फिर डी को, ऐसे फर्दर को मैं डिस्कस करूँगा। सर सारा एक ही में क्यों नहीं कर रहे? लॉन्ग वीडियो की वजह से। अगर मैं एक ही वीडियो में सारा कवर कर दूँ तो वीडियो बहुत कैसी हो जाती है, लॉन्ग हो जाती है। इसीलिए मैं शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए इनको क्या कर रहा हूँ, मल्टीपल पार्ट्स में बना रहा हूँ। तो पहला सेक्शन देखते हैं बच्चे, है ना। आसान सा पेपर था और जैसा तुम्हारा गया होगा वैसा वैसा मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना मुझे। पहला मैं डील कर रहा हूँ, पहला क्वेश्चन क्या बोल रखा है कि भाई sine pi by three plus sine inverse, colour change कर लेता हूँ पहले तो मैं ऐसा, हाँ क्या बोलेगा, अरे ये तो आसान सा क्वेश्चन है यार। क्या लिखा हुआ है सर? साइन ब्रैकेट में pi by three plus sine inverse half. अब इसकी हाफ की वैल्यू तो तुम्हें पता होगी कब होती है सर, ये होता है तीस, तीस डिग्री पे, यानी पाई बाय सिक्स पे होगा ये। आंसर आएगा मेरा पाई बाय सिक्स। और इनको ऐड कर दो, ऐड कर दे सर, बिल्कुल। एलसीएम ले लो, एलसीएम कितना आएगा सर? एलसीएम आएगा सिक्स और ये हो जाएगा टू पाई प्लस का पाई, और फाइनल आंसर जो आएगा मेरा आएगा sine three pi by six which is pi by two, और साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है वन। अरे ए वन आया भाई, ए वन आया <laughs> तो वन आया आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा हुआ, ए। ए से अंकित। अरे हमारा अंकित भाई, क्या हाल चाल, कैसा गया पेपर भाई? <laughs> कमेंट कर दे, कमेंट कर दे, चल तेरी नाम से आया पहला क्वेश्चन तो सब कुछ अच्छा ही होगा भाई, है ना। अंकित नाम से हुआ है भाई, बहुत बढ़िया। अगली ओर बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, देखते हैं क्या है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोल रखा है भाई, हाँ ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ये सारा तुम चेक करोगे ना, मैंने सारा तुम्हें कॉपी में करा रखा है, ये अच्छे से तुम पढ़ के गए होगे तो नाम रोशन करके आओगे विशाल सर का, है कि नहीं? कमेंट सेक्शन में लिख दो अगर तुमने <laughs> ये सारे पढ़ रखे थे तो, विशाल सर, है ना। और इसके आगे जो भी तुम अपना दिल आग जो बनाना चाहते हो, फायर वगैरह सब बना सकते हो, है ना। कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं, डिस्कस करते हैं पेपर की ओर। तो पेपर में देख भाई नेक्स्ट क्या बोल रखा है कि भाई एक ए दे रखा है, number of reflexive relations. Simple सी बात है सर, ये तो आसान था। ए सेट है जिसके अंदर कितने एलिमेंट हैं सर? सिर्फ दो ही एलिमेंट है। और रिफ्लेक्सिव रिलेशन निकालने का फॉर्मूला क्या होता है सर? क्या क्या क्या, अबे रिफ्लेक्सिव रिलेशन रिफ्लेक्सिव रिलेशन निकालने का फॉर्मूला लिखवाया था कि नहीं लिखवाया था? सिमेट्रिक का भी लिखवाया था, वन वन ऑन टू सब लिखवाया था। फॉर्मूला क्या था सर इसका? टू की power n square minus n. तो सर कितना हो जाएगा? दो। सर ये एन क्या है? नंबर ऑफ एलिमेंट। तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने थे सर? दो थे। तो यहाँ पे दो पुट कर दो सर, दो का स्क्वायर माइनस दो और दो का स्क्वायर चार, चार में से दो गया दो। फाइनल आंसर इज फोर। कौन सा आंसर हुआ? Four. Option number B. B से भिड़े है ना, जेठालाल में भिड़े आते हैं ना, भिड़े <laughs> तो हम भिड़े गए भाई। फोर्थ ऑप्शन का, मतलब सेकंड क्वेश्चन का ऑप्शन कौन सा हो गया? B, option number B, answer हुआ फोर। बहुत अच्छे, आसान था बिल्कुल। आगे बढ़े, यस सर आगे बढ़ो, नेक्स्ट की ओर बढ़ जाते हैं। थोड़ा सा जुकाम हो गया, इसकी वजह से आवाज़ थोड़ी सी अजीब लग रही होगी, लेकिन मैनेज कर लेना भाई। नेक्स्ट, इसमें देखो क्या बोल रखा है, ये बढ़िया क्वेश्चन है, ये तगड़ा क्वेश्चन है। देखो क्या लिखा है, बोल रखा है इन्होंने A is equal to B square. तो यहाँ पे लिखा मैंने A is equal to B square. सबसे पहले मैं क्या फाइंड आउट कर लेता हूँ, बी स्क्वायर। अब बी स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, क्या हुआ सर, बी मैट्रिक्स को बी से मल्टीप्लाई कर दो, जीरो वन वन, और इसी मैट्रिक्स को दोबारा इसी से मल्टीप्लाई कर दो, एक्स जीरो वन वन, इनको मल्टीप्लाई कर दो। तो जैसे ही इनको मल्टीप्लाई करोगे तुम्हें सब आंसर दिख जाएगा। बताओ रो की मल्टीप्लाई किससे करूँगा, कॉलम से। तो क्या ये एक्स स्क्वायर आ जाएगा, अगली टर्म तो जीरो ही हो जाएगी। फिर यही रो और कॉलम नंबर सेकंड, ये जीरो जीरो, क्या ये जीरो आएगा? Yes sir. अब सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, ये हो जाएगा एक्स प्लस वन, फिर सेकंड रो और सेकंड कॉलम जीरो और वन, आंसर इज वन। ये बी स्क्वायर आ गया। और सर हमें ए हमेशा किसके बराबर करना था, बी स्क्वायर के। तो सर ये तो सॉल्व हो लिया। ए की वैल्यू कितनी रखी जाए, वन जीरो टू वन, और यहाँ से बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई, x square zero x plus one और यहाँ पे वन। अब इनको बराबर कर दो। सर यहाँ से नोटिस करोगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, वन, और एक्स की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन। और अगर तुमने गलती से हड़बड़ी में ऑप्शन ए टिक कर दिया तो बस हो गया। थोड़ा थमो भाई, रुको ज़रा, सब्र करो। <laughs> अभी सब्र करने की बात क्यों है सर, वैल्यू तो सेम है, बट एक और वैल्यू है, चेक तो करो। एक्स प्लस वन किसके बराबर होगा सर, दो के। यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, वन। तो सर यहाँ से तो दो आ रही है तो हम दो मानेंगे ना, नहीं, एक ऐसी वैल्यू जो दोनों को सेटिस्फाई कर जाए। सोच के बताओ, इसमें प्लस वन भी आ रहा है, माइनस वन भी आ रहा है, उधर कितना आ रहा है वन। तो माइनस वन वाली वैल्यू को नेगलेक्ट करेंगे और सही आंसर क्या मान लेंगे, वन। यानी इसका आंसर प्लस माइनस वन नहीं है, इसका ऑप्शन नंबर सी है, है ना। क्लास में जानते हो ना सी किसको बोलते हैं, सी से <laughs> सौरभ।
सॉरी भाई तेरा नाम ले लिया, लेकिन क्या करें तेरी याद आ रही है, सौरभ, है ना। तो आगे बढ़ जाते हैं, तो इसको मैं मिटा देता हूँ और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं भाई। नेक्स्ट, चलो ये देख लेते हैं। <clears throat> इसमें क्या बोल रखा है भाई कि बोल रखा है एक ए मैट्रिक्स है जो ए आई और जे से बन रही है, जिसका ऑर्डर कितना है, दो बाई दो का ऑर्डर है, और ये लिखा हुआ है आप आई और जे की वैल्यू वन लोगे जब आई और जे बराबर नहीं होंगे, आई और जे बराबर होंगे तो उनकी वैल्यू ज़ीरो ले ली जाएगी। तो अगर मैं बोलूँ दो बाई दो की मैट्रिक्स है तो उसके अंदर जो एलिमेंट होंगे वो कौन कौन से होंगे, तो सर ए वन वन होगा, ए वन टू होगा, ए टू वन होगा और ए टू टू होगा। ये होगा दो ऑर्डर का मैट्रिक्स। हाँ सर बिल्कुल यही होगा। अब तुम मुझे बताओ ये जो इन्फॉर्मेशन गिवन है ये क्या कहना चाहती है। ये बोला है कि सर आई और जे बराबर हुए तो उसका आंसर ज़ीरो लिखो, है ना, और आई और जे बराबर का मतलब सर वन वन और टू टू, इन दोनों की वैल्यू क्या ले ली जाएगी, ज़ीरो। तो मुझे सोच के बताओ क्या ए वन वन भी ज़ीरो है और ए टू टू भी ज़ीरो है, बच गई ये दोनों। और सर अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो इनको क्या मान के चलना है, वन, तो ख़त्म कहानी। सर ये भी वन है और ये भी वन है। सर कैसे, एक बार और, अरे ये वन वन है, इसमें आई और जे बराबर है तो इसकी वैल्यू कितनी ले ली मैंने, ज़ीरो। ओके सर, इसमें भी टू और टू है, आई और जे बराबर है इसलिए वैल्यू ज़ीरो ले ली। इसके आई और जे बराबर नहीं है तो मैंने वन लिया, इसमें भी आई और जे बराबर नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पे वन ले लिया। बट अभी यहाँ पे आंसर नहीं आया, हमें निकालना था ए स्क्वायर। इसका मतलब सर आप इसको इसी मैट्रिक्स को इसी से दोबारा से क्या कर दो, भिड़ा दो, टक्कर करा दो, इन्हीं की लड़ाई करा दो सर। तो ले अब ये यहाँ से तैयार, यहाँ से इसके साथ ही तैयार, और यहाँ से ले, यहाँ से रो की मल्टीप्लाई की इससे कॉलम से लड़ा दो, जीरो की जीरो से जीरो, वन की वन से वन, तो यहाँ पे आया वन। अब यही रो इस कॉलम से लड़ेगी, ज़ीरो और ये ज़ीरो, आंसर है ज़ीरो। अब अगला, अगला साथी तैयार लड़ने के लिए, वन की जीरो से लड़ाई जीरो, जीरो की वन से लड़ाई ज़ीरो, ये भी ज़ीरो। अब वन की मल्टीप्लाई वन से वन, जीरो की मल्टीप्लाई जीरो से, यानी वन। अरे सर ये तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। हाँ अब मैच करो, ये किससे मैच कर रही है, one zero zero one, one zero one zero गलत, वन वन ज़ीरो ज़ीरो गलत, वन ज़ीरो ज़ीरो वन ये भी गलत, और ये वाला वन ज़ीरो ज़ीरो वन ये सही ये है ना। डी से कौन है, सभी हो तुम ढक्कन। <laughs> डी से ढक्कन, तो ढक्कन हो गया क्या ये, ढक्कन, ढक्कन ही है सर, ढक्कन। तो बढ़िया, आगे बढ़े। डी सर, डी से दिल वाले भी होता है सर। अरे हाँ तुम तो दिल वाले हो ही यार। आगे बढ़े, चलो चेक कर लेते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं भाई। ये तो सुपर इजी यार, ये तो हमने डिटरमिनेंट निकालना कितनी बार सीख रखा है।
तो सॉल्व कर दूँ इसको, मैं सीधा आंसर लिख देता हूँ, बहुत आसान है ये तो। सर सिक्स लिखा, first row first column, three minus four, तीन की मल्टीप्लाई वन से, इसमें से ये, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री माइनस फोर, बहुत बढ़िया। फिर माइनस में ज़ीरो लिखो। सर यहाँ पे आप कुछ भी लिख लो, वो जीरो से मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, ज़ीरो, इसलिए मैं उसको लिख नहीं रहा। ओके सर, माइनस वन लिख दिया। अब वन की टू से और इसकी से, तो सर ये हो जाएगा two minus one, six, three में से फोर गया तो सर माइनस वन, जीरो से पंगा लिया सर, सब नल्ले हो गए, सब जीरो हो गए, माइनस वन और दो में से एक गया एक, यानी माइनस सिक्स और माइनस का one, final answer is negative seven. तो फिर से कौन सा ऑप्शन हुआ, डी, डी फोर ढोलकपुर, है ना, ढोलकपुर। ढोलकपुर से कौन आता है, हमारा भीम, भीम भीम भीम, छोटा भीम। तो डी से ढोलकपुर, दे दनादन दे दनादन, सही सारे हैं, सही जा रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में भी तो कमेंट कर दो यार, है कि नहीं? कमेंट सेक्शन में बता दो तुम्हारे कितने सही जा रहे हैं, कितने सही नहीं जा रहे हैं, है कि नहीं? बढ़िया, मिटा रहा हूँ, आगे बढ़े, टाइम वेस्ट नहीं करते, आगे और आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट, हाँ ग्रेटेस्ट इंटीजर, ये याद है ना, जिफ करके कराया था हमने, है ना, G I F, G I F. Sir इसी की कमी है, हम्म, थोड़ा घातक सा है, ध्यान से देखना। <clears throat> पहले मैं ये बता दूं, बहुत सारे को तो ग्रेटेस्ट इंटीजर पता ही नहीं होता। अब याद है ना, या तो ये इंटीजर की ग्रेटेस्ट लेस देन वैल्यू देगा, या तो कैसी वैल्यू देगा, इक्वल टू एक्स की वैल्यू देगा। थोड़ा सा मैं बैकअप लगवाता हूँ, जैसे मान लो मैंने 1.2 लिखा, तो ये कौन से दो इंटीजर के बीच में आता है सर, ये 1 और 2 के कहीं बीच में आता है 1.2। तो इसमें से लीस्ट कौन सा हुआ, सबसे लेस देन वाला कौन सा हुआ सर, 1। तो 1.2 का आंसर कितना देता है greatest, greatest integer sir, 1। ओ सर कुछ याद आया, हाँ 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 हाँ, सपोज यहाँ पे 2.3 होता तो आंसर ये कितना आता, 2। अगर ये नेगेटिव होता तो तब आंसर सर चेंज होता, तब इसका आंसर आता माइनस तीन। सर क्यों ऐसा क्यों, दिखा देते हैं। सर बताओ ये जो होगा ये माइनस तीन और माइनस दो के कहीं बीच में होगा ना, माइनस का 2.3। हाँ सर, तो इसमें से लीस्ट वैल्यू कौन सी मानी जाएगी, माइनस की 3 मानी जाएगी, इसलिए माइनस थ्री। तो इसमें देखना है कहाँ पे कॉन्टीन्यूअस है। तो मैं तुम्हें बता दूं, अगर तुम एक्स इक्वल टू वन पे चेक करते हो तुम्हें पता है कि तुम इसकी दो वैल्यू निकालोगे, एक निकालोगे एल एच एल और एक आप इसकी निकालोगे आर एच एल। तो जैसे ही तुम एल एच एल लिखोगे, क्या वन प्लस एच पुट करोगे, एक से बड़ी वैल्यू पुट करोगे। एक से बड़ी सर कौन सी, one point zero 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 one.
और छोटी क्या होगी sir? Zero point nine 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 nine. जैसे ही ग्रेटेस्ट में पुट करोगे ये वैल्यू देगा वन और ये कितनी देगा? ज़ीरो। दोनों वैल्यू अलग अलग है, सेम सेम अलग अलग है, तो कैसा हुआ सर? ये डिसकॉन्टिन्यूअस, बिल्कुल सही। ऐसी सेम आ जाओ, अगर मैं तुम्हें कहाँ पे चेक कर रहा हूँ, माइनस दो पे चेक कर रहा हूँ सर, माइनस दो की दो वैल्यू होगी, कौन कौन सी? माइनस का one point nine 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 और एक होगा माइनस का दो point zero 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 एक। सर ये कितना देगा? माइनस का दो। सर ये कितना देगा? माइनस का तीन। दोनों वैल्यू अलग अलग, हाँ सर ये भी कैसा? डिसकॉन्टिन्यूस। सेम सर चार के साथ भी ऐसे होगा, लेकिन वन पॉइंट फाइव के साथ ऐसा नहीं होगा। क्यों सर? क्यों सर? दिखा देता हूँ। जैसे तुम इसमें वन पॉइंट फाइव पुट करोगे, वन पॉइंट फाइव से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू क्या होगी sir? One point five nine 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 nine. और छोटी क्या होगी सोच के बताओ, वन पॉइंट, सोचो सोचो सोचो, ओ सॉरी मैंने गलत लिख दिया। हाँ यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी? One point five zero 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 one, और एक वैल्यू क्या आएगी? One point four nine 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 nine. तो अगर मैं इसको ग्रेटेस्ट इंटीजर में डालूंगा तब भी ये कितनी वैल्यू देगा? वन। अगर मैं इसको पुट करूंगा तब भी ये वैल्यू कितनी देगा? वन। दोनों वैल्यू कैसी आ रही है सर? बराबर आ रही है, क्योंकि ये दोनों सोच के देखो वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फोर, क्या दोनों, यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ वन और टू, क्या वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फोर दोनों इन्हीं दोनों इंटीजर के बीच में लाई करेंगे, और दोनों में से लीस्ट कौन सर? वन, इसलिए इसकी वैल्यू भी वन, इसकी वैल्यू भी वन, दोनों वैल्यू सेम, इसलिए ये दोनों कैसे हो गए सर? कॉन्टीन्यूस। यानी किस पे कॉन्टीन्यूस आया? बी पे। बी से भिड़े, है ना भाई, भिड़े लोग जीतते हैं यार। हाँ सर वो भी टीचर ही है। <laughs> वो कहता है ना आ, हमारे ज़माने में, तो वही हमारे ज़माने में बी ऑप्शन होता था, कह सकते हो तुम, ठीक है। तो बी हो गया हमारा ऐसा करेक्ट ऑप्शन। आगे की ओर बढ़े, यस सर, चलो फिफ्थ कर दिया, सिक्स्थ कर दिया, सेवेंथ की ओर आते हैं। ये तो वेरिएबल की पावर वेरिएबल वाला है, है कि नहीं? एक्स की पावर टू एक्स, याद हो तो हम इसको लॉग से कर सकते हैं। जैसे ही दोनों तरफ लॉग लोगे, यहाँ पे लॉग वाई आ जाएगा, लॉग की प्रॉपर्टी है सर पावर डाउन, और यहाँ पे लॉग एक्स लिख दिया जाएगा। फिर इसका डेरिवेटिव पूछा है तो सर सिंपल डेरिवेटिव मार दो इसका। इसका डेरिवेटिव क्या आएगा सोच के बताओ, one by y d y by d x. हाँ सर, यहाँ पे कौन सा रूल? Product rule. सोच के बताओ, टू एक्स का डेरिवेटिव टू, लॉग एक्स जैसा था वैसे का वैसा, प्लस लॉग एक्स का करेंगे सर वन बाय एक्स, और ये जैसा था वैसे का वैसा। एक्स से सर हम एक्स उड़ा देंगे, हमें d y by d x चाहिए, तो d y by d x will equal to, sir y divide में है, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो वाई मल्टीप्लाई में टू लॉग एक्स, हाँ सर टू लॉग एक्स और प्लस का टू, प्लस का टू बचेगा। दोनों में से तुम नोटिस करोगे दो कॉमन भी आ रहा है, दो कॉमन भी है, दो y log x plus one. और सर यहाँ पे y की वैल्यू क्या पुट कर दोगे, x की पावर टू एक्स, खत्म कहानी, टू एक्स की पावर टू एक्स और यहाँ पे आ जाएगा लॉग एक्स प्लस का वन, है कि नहीं। इस मैच करो, पहले वाले से हो नहीं रहा, दूसरे वाले से भी नहीं हो रहा, और ये हो रहा है ऑप्शन नंबर सी से। फिर से सी से कौन, कमेंट सेक्शन में बता दो सी से कौन है <laughs> है ना, सी से कौन होता है भाई, चंपक चाचा। अबे चंपक चाचा ही है, चंपक चाचा है ना, तो सी से चंपक चाचा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। ये कौन सा है, ये अच्छा ये इन डिक्रीजिंग वाला केस हमें चेक करना है, तो डिक्रीजिंग चेक कर लेते हैं बच्चों। तो याद है सिंपल डेरिवेटिव मानना है सर, यस सर मार देंगे डेरिवेटिव। तो इसका डेरिवेटिव बताओ, चलो इसका डेरिवेटिव आएगा सर सिक्स एक्स स्क्वायर अट्ठारह एक्स प्लस का बारह, प्लस का बारह। और हमें डिक्रीजिंग चेक करना है सर, ये लेस देन, इसकी वैल्यू छोटी कब आएगी, लेस देन ज़ीरो कब आएगी, लेस देन ज़ीरो कब आएगी। तो <clears throat> डेरिवेटिव मानना है तो सर यहाँ पे अब छः कॉमन ले लो, अंदर बचेगा x square plus three x plus का टू, और ये पूरी वैल्यू लेस देन हमें कैसे चाहिए, ज़ीरो। छः कॉमन लिया सर, इसके फैक्टर कर दो, इसका फैक्टर करेंगे तो दो और एक, हाँ दो और एक, तो वैल्यू आएगी एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू, और ये वैल्यू कैसी होनी चाहिए, लेस देन ज़ीरो। याद है इसके बाद क्या करते हैं, हाँ सर वो लक्ष्मण रेखा वाला खेल, माइनस इन्फानाइट फिर प्लस इन्फानाइट, इन दोनों की वैल्यू सर एक आएगी माइनस की टू और एक आएगी माइनस की वन। अब सर इसमें से माइनस वन से बड़ी कोई भी वैल्यू सोच लो, मैंने सोच लिया एक्स इक्वल टू ज़ीरो, और वो वैल्यू कहाँ पुट कर दो, डेरिवेटिव में पुट कर दो। अब इसमें बताना जैसे मैं ज़ीरो पुट करूँगा तो ये हो जाएगा six zero plus one one, zero plus two two, twelve आएगा। यानी कि कैसा आंसर आ रहा है सर, ये तो पॉजिटिव आंसर आ रहा है, यानी यहाँ पे आंसर कैसा माना जाएगा, ये हमारा आंसर पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव हो गया। और हमें कैसा चाहिए सर, हमें चाहिए डिक्रीजिंग, हमें लेस देन वैल्यू, हमें छोटी वैल्यू चाहिए, यानी माइनस दो से माइनस वन के बीच में, माइनस दो से लेके माइनस वन के बीच में हमें आंसर चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन कह रहा है, हंस देते हैं सर, अरे तो आसान सा क्वेश्चन था, बुक का करा हुआ है, हाँ कि नहीं। किसकी शक्ल है ये, ये तो भाई लग रही है सैंडी सी, है ना, सैंडी <laughs> संदीप की लग रही है। तो देख लेते भाई यहाँ पे जो हो रहा है ये ऑप्शन नंबर बी से, भिड़े से मैच कर रहा है। ये हमारे ज़माने का क्वेश्चन है भाई, भिड़े वाला, है कि नहीं? बढ़िया, मिटा दूँ, ओके आगे बढ़े। जिनको समझ नहीं आ रहा है कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, नहीं तो क्या करो वीडियो को दोबारा देख लो, सब समझ में आ जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में क्या बोल रखा है, फंक्शन ऐसा है कुछ कैसा सा सर, ये मोड वोड वाला आ जाता है ना बच्चों में, यहीं पे दिक्कत शुरू हो जाती है बच्चों में। एक्स मोड एक्स, और बोला है कहाँ पे ये डिफरेंशिएबल है, कहाँ कहाँ पे ये डिफरेंशिएबल है। तो पहले मैं बता दूं, अगर मैं यहाँ पे लिखूं एक्स की वैल्यू में लेस देन ज़ीरो ले लूँ, लेस देन ज़ीरो, अगर मैं इसके लिए लेस देन ज़ीरो ले लूँ तो तुम जानते हो ये नेगेटिव है, बट ये कैसा निकलेगा, पॉजिटिव। ये तो नेगेटिव हो जाएगा सर, बट ये कैसा निकलेगा सर, पॉजिटिव। तो ओवरऑल आंसर कैसा आएगा, एक्स स्क्वायर नेगेटिव का। ऐसा कब होगा सर, ऐसा तब होगा जब एक्स की वैल्यू लेस देन ज़ीरो होगी। और सेम स्टोरी अगर मैं एक्स की वैल्यू यहाँ पे f x is equal to x mod x, अगर मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो रख देता हूँ, बड़ी वैल्यू रख देता हूँ, तो सर ये भी पॉजिटिव रहेगा और मोड की वजह से ये भी पॉजिटिव आएगा, यानी फंक्शन कैसा रहेगा सर, एक्स स्क्वायर। यानी मैं अगर इसको <clears throat> function में तोड़ दूँ, कौन से फंक्शन में सर, याद है ये सिग्नम फंक्शन, अरे संगम भाई तेरा फंक्शन आ गया। <laughs> एक्स स्क्वायर सर ये तब होगा जब एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो, और ये माइनस का एक्स स्क्वायर है जब एक्स की वैल्यू होगी लेस देन ज़ीरो। बट हमें क्या चेक करना है, डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है कि ये कहाँ कहाँ डेरिवेबल है। तो इसका मैं क्या निकाल लेता हूँ, एफ डैश एक्स निकाल लेता हूँ। जैसे ही तुम इसका एफ डैश एक्स निकालोगे, तुम बताओ ये this will be two x और ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स। ये ग्रेटर देन ज़ीरो पे, ये लेस देन ज़ीरो पे। अब मुझे कहाँ पे चेक करना है, पहले तो मैं चेक कर लेता हूँ ज़ीरो पे, ज़ीरो पे ये होगा या नहीं होगा, तुम चेक करके बताओ। ज़ाहिर से इसके अंदर ज़ीरो पुट करोगे, ज़ीरो प्लस एच वाली कहानी पुट करोगे, क्या ये फंक्शन काम में आएगा? हाँ सर। और इसमें जैसे ही ज़ीरो पुट करोगे क्या ये आंसर ज़ीरो आएगा, और इसका आंसर भी कैसा आएगा, ज़ीरो। दोनों में ज़ीरो ज़ीरो पुट करते हैं, तो यानी डिफरेंशिएबल तो ये है, डिफरेंशिएबल तो ये है, यानी ये सच बोल रहा है। अब मैं चेक कर लेता हूँ किस पे, वन पे। जैसे ही मैं इसके अंदर वन पुट करूँगा, पहले ये मैं मिटा दूँ, ज़ीरो पे तो सर सेम ही आया। अब मैं किस पे चेक कर लेता हूँ, वन पे। जैसे ही तुम इसके अंदर वन पुट करोगे बच्चे, वन से बड़ी वैल्यू, क्या वन से बड़ी वैल्यू मतलब ज़ीरो से बड़ी वैल्यू है? हाँ सर, है ना। मैं पहले इसको मिटा के तुम्हें दिखा दूँ अच्छे से। <clears throat> तो मैं यहाँ से ना ये सबको रफ़ कर देता हूँ, ये मैं रफ़ कर देता हूँ और तुम्हें ना अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ। हट जा भाई, हट जा सिम सिम, हम्म, हम्म, हट गया। अब मैं ले लेता हूँ वाइट कलर। <clears throat> अब तुम जैसे ही, अ, लिमिट की वैल्यू ले लोगे, क्या क्या लोगे sir, at x equal to one. अब तुम बताओ जैसे ही इसके अंदर आर एच एल पुट करोगे, क्या आप one point zero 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 one put करने वाले हो? और एल एच एल के लिए sir zero point nine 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 nine. Sir ये दोनों वैल्यू कैसी है, दोनों वैल्यू जीरो से बड़ी है। क्या मैं इसके लिए टू एक्स फंक्शन ही लूँगा? सर ये वाला क्यों नहीं लोगे? सर ये वाला फंक्शन तब लेंगे जब एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी है। सर ये भी जीरो से छोटी, अबे गधेड़ो ये जीरो से बड़ी है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन है, है कि नहीं? सर हमने तो कुछ बोला ही नहीं। <laughs> तुम्हारी भावनाओं को समझ रहा हूँ मैं, है ना। तो यहाँ पे बताओ अगर मैं इसमें दो एक्स रखूँ और इसमें भी दो एक्स रखूँ, क्योंकि दोनों के लिए सेम फंक्शन काम करेगा। इसमें आप two point zero zero one put करोगे ये अप्रॉक्सीमेटली दो वैल्यू देगा। हाँ सर, इसमें पुट करोगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली कितनी वैल्यू देगा, दो ही वैल्यू देगा। क्या दोनों वैल्यू बराबर है? हाँ सर। डिफरेंशिएबल है? हाँ सर ये डिफरेंशिएबल है। यानी ये किस किस पे डिफरेंशिएबल हो गया सर? आप आर की वैल्यू कुछ भी रख लो, कुछ भी रख लो, कुछ भी रख लो, ये कैसा रहेगा, डिफरेंशिएबल ही रहेगा। जीरो पे भी है, जीरो पे कैसे चेक किया सर? जैसे ही जीरो पुट किया आपने, ये भी जीरो और ये भी जीरो। वन पे क्यों आया? क्योंकि ये सारी वैल्यू। इसका मतलब सही ऑप्शन कौन सा हुआ? सारे रियल नंबर पे ये क्या कर रहा है, डिफरेंशिएबल। सी है, सी ऑप्शन है, कमेंट में बता दो सी मतलब चंपक चाचा, ठीक है ना, चंपक, चंपक चाचा, ठीक है ना, चंपक चाचा जी, ठीक है। बहुत बढ़िया सर, आ गया समझ में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाँ ये देख लो भाई, इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, मुझे पता है बहुत सारे बच्चों ने इंटीग्रेशन छोड़ के गए होंगे। <laughs> सर क्या करना था इसमें? सिंपल था यार। नीचे क्या लिखा हुआ है, sec x minus tan x. याद हो तो ऐसे क्वेश्चन को हम रैशनलाइज से करते हैं। जैसे ही सर इसको रैशनलाइज करोगे आपके सामने बिल्कुल ताज़ा ताज़ा आंसर आ जाएगा। सर ताज़ा ताज़ा, अबे फ्रेश है कि नहीं, अभी अभी पेपर दे के आया ना, इसीलिए ताज़ा ताज़ा आंसर है। <laughs> नोटिस करो नीचे क्या बन रहा है सर, नीचे बन रहा है ए माइनस बी और ए प्लस बी। क्या मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगाने वाला हूँ? हाँ यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा सर, कौन सा? पहले ऊपर बताओ, ऊपर क्या होगा sir? Sec into sec, sec square x, sec into tan, sir sec x into tan x हो जाएगा। डिवाइड में बताओ सर क्या क्या बचा? सर डिवाइड में हमारे पास जो बचा हुआ है वो क्या क्या है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। इसका मतलब sec square x minus tan square x. अरे सर ये देखेला देखेला लगता है, हाँ इसकी वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, है ना, बिल्कुल सर।
इसकी वैल्यू कितनी होती है, वन। अरे टेंथ के फॉर्मूला याद है ना? हाँ सर अभी अभी याद आया। तो लिखो सेक स्क्वायर एक्स प्लस क्या बचा हुआ है, sec x tan x, sec x into tan x. तो अब तो ख़त्म ही हो गया सर, आंसर आ गया, क्वेश्चन ही आ गया अब तो। देखो सेक स्क्वायर का पता होगा बच्चों को, इसका क्या होता है, टेन एक्स होता है सर, और sec x into tan x का sir sec x plus c. कौन सा ऑप्शन सही है, option number B, B for भिड़े या फिर बिंदास, है ना, बिंदास आंसर सही होना चाहिए तुम्हारा। ठीक है सर, नेक्स्ट ग्यारहवा देख लेते हैं। ये भी आसान है, ये तो इंटीग्रेशन का लल्लू क्वेश्चन है सर। कैसे, तो सिंपल है ना, cos sine four x sine two x है, साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन बता दो और वैल्यू ये पुट कर दो, खत्म कहानी। हाँ साइन एक्स का इंटीग्रेशन कितना होगा सर, इसका हो जाएगा माइनस कॉस टू एक्स और डिवाइड में क्या आएगा सर दो, और लिमिट की वैल्यू सर, लिमिट की वैल्यू ज़ीरो से पाई बाय फोर तक। अब क्या करेंगे, upper limit minus lower limit. जैसे ही अपर लिमिट पुट करोगे क्या हो जाएगा बताओ, माइनस का cos two into pi by four और सबके डिवाइड में दो, फिर माइनस करके minus of cos two into zero divide by two, है कि नहीं, upper limit minus lower limit. इसको सॉल्व करने जाओगे दो से ये कटेगा दो, पाई बाय टू हो गया, और साइन नाइन्टी कितना होता है sir zero, sorry cos ninety, cos ninety zero हो गया, माइनस माइनस सर प्लस, और कॉस जीरो कितना होता है one, one by two, answer आया हमारा one by two, positive one by two, option number C. अरे सी ने तो झड़ी लगा दी भाई <laughs> है ना, हमारे चंपक चाचा का डांस बहुत चल रहा भाई, है ना, चंपक चाचा चैम्प है भाई, हमारे चंपक चाचा चैम्प है। ठीक है मिटा दूँ, ओके आगे बढ़ते हैं भाई। ग्यारह क्वेश्चन हो गए हमारे, लगभग लगभग कंप्लीट होने वाला भाई, हाफ फिनिश कर लिया हमने। ये आ जाओ, ये भी क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है ना, संगम वंगम को याद होगा। तो देखो यहाँ से क्या बोल रखा है, डेरिवेटिव करना है d by d x d y by d x की पावर थ्री। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर इसका डेरिवेटिव वन है तो ऑर्डर वन है, और इसका तीन है तो डिग्री कितनी मान लेंगे तीन। बट ये गलत अप्रोच है बच्चे। गलत क्यों हो गया सर, अभी बताता हूँ। सर गलत इसलिए हो गया क्योंकि आपने इसको अच्छे से देखा नहीं। अभी ये पॉलिनोमियल के फॉर्म में तो है ही नहीं ना। डिग्री और ऑर्डर तब लिखते हैं जब ये किस फॉर्म में होता है, पॉलिनोमियल। क्लास में कराया था, पॉलिनोमियल के फॉर्म में आएगा तभी हम इसको करते हैं, है ना। ठीक है सर, तो इसको पॉलिनोमियल, इसका मतलब सर इस पूरे का क्या करना है, डेरिवेटिव। कैसे पढ़ोगे sir, derivative of this with respect to x. तो इस पूरे का डेरिवेटिव बताओ सर, नहीं समझ में आया। अरे जैसे मान लो मैं यहाँ लिख देता ऐसे, d by d x of x की क्यूब, इससे क्या समझते? अब समझ में आया सर, डेरिवेटिव करना था x की क्यूब का किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। तो कैसे करोगे सर, x की क्यूब है तो पहले पावर कर देंगे थ्री एक्स स्क्वायर, और उसके बाद किसका डेरिवेटिव कर देते हैं, x का। एक्स का कितना हो जाता है वन। आया कि नहीं आया समझ में? इसी अप्रोच से सोचो, हमें इसका डेरिवेटिव करना था पहले, पहले इसका डेरिवेटिव करेंगे, पहले पावर का फिर इस फंक्शन का। तो मैं दिखाता हूँ, अब मैं इसका डेरिवेटिव करता हूँ और बताता हूँ ये कैसे क्या होने वाला था, कैसे करना चाहिए था तुम्हें। तो ये लो भाई, <clears throat> ये रहा इसका डेरिवेटिव हमारा पहले सर किसका होगा, पावर का, तो पावर का three d y by d x का होल स्क्वायर इंटू, सर इसका करोगे तो सर ये पहले से एक बार हो रखा है, इसका डबल हो जाएगा, ख़त्म कहानी, हो गया डेरिवेटिव। अब सर ये पॉलिनोमियल के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। अब बताओ ऑर्डर मतलब sir maximum derivative, maximum derivative कितनी बार रखा है सर, दो बार, तो ऑर्डर हुआ दो। डिग्री सर <clears throat> maximum order की पावर, सर इसकी पावर कितनी है वन, तो इसकी पावर हुई वन, और इन दोनों का हमसे क्या पूछा है सम, तो इसका सम कितना आया तीन आया, सम आया तीन। तो option number B, option number B आया इसका करेक्ट आंसर। तो बी पे टिक कर देते हैं भिड़े, है ना, बी फोर बल्ले बल्ले, है ना। अगर तुम्हारा सही गया है तो बल्ले बल्ले टाइप कर दो भाई कमेंट में, ठीक है। <clears throat> रफ करके आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। अरे यार ये तो टिक सीधा देखते ही आंसर आ जाएगा। कोलिनियर बताया ना तुम्हें, कोलिनियर कौन होते हैं, जो पैरेलल होते हैं, और पैरेलल के रेशियो कैसे होते हैं सर, रेशियो इक्वल होते हैं, पैरेलल के रेशियो इक्वल होते हैं। किसका रेशियो बराबर कर रखा है सर, ऑप्शन बी, बिंदास, इसमें तो कुछ करना ही नहीं था, देखना ही नहीं था, है कि नहीं, ये तो सबसे ईजीएस्ट में था। आगे बढ़ते हैं भाई, इसको हटाता हूँ और आगे बढ़ जाता हूँ, ज़्यादा नहीं समझा रहा हूँ क्योंकि आसान था। ये आ जाओ, बोलेगा कि एक यूनिट वेक्टर ए है। अच्छा हाँ, इसको क्लास में मैंने कराया था बट तुम्हें <clears throat> देखते हैं याद है कि नहीं। एक यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर वो होता है जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है। हाँ सर याद है, इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, वन के बराबर होगा। और ये कितना इक्वल एंगल बना रहा है, इक्वल एंगल याद है तुम्हें क्या सर, क्या अबे इक्वल एंगल वो याद है, ये कितना एंगल बनाएगा बताओ, one by root three i cap, one by root three j cap और one by root three k cap. Sir कैसे कैसे एक बार याद दिलाओ, याद दिलाता हूँ। अबे यूनिट वेक्टर है तो सोच के बताओ, cos alpha i cap, cos beta j cap और कॉस गामा के कैप, है कि नहीं। और <clears throat> यूनिट वेक्टर है और एंगल कैसे है सेम, तो फिर वही वाली बात कर दूंगा मैं, cos square alpha कॉस स्क्वायर बीटा और cos square gamma is equal to one. और सबके एंगल कैसे करने मुझे सेम, तो जैसे इसके एंगल सेम करने तो मैं बीटा को हटा के गामा को हटा के क्या लिखने वाला हूँ, अच्छा सर अब यहाँ पे अल्फ़ा लिख दोगे, यहाँ पे भी ये क्या लिख दोगे अल्फ़ा। फिर वही बात, थ्री कॉस स्क्वायर अल्फ़ा की वैल्यू वन है तो ख़त्म कहानी सर, कॉस अल्फ़ा की वैल्यू आ गई वन बाय रूट थ्री। और हमें अक्यूट खेलना था तो इसलिए मैंने वैल्यू पॉजिटिव ली है, क्योंकि यहाँ से तो दोनों वैल्यू आएगी। पॉजिटिव वैल्यू हमेशा कैसी रहती है, अक्यूट में रहती है। कैसी रहती है, अक्यूट में रहती है, यानी कि मैं सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू को कंसिडर करने वाला हूँ, इसलिए मैंने वेक्टर को ये मान लिया। <clears throat> ठीक है सर, यानी जो ए वेक्टर हुआ वो सर वो क्या हुआ, one by root three I cap, one by root three J cap और one by root three K cap, मान लिया सर। ठीक है, अब मुझे बताओ बी वेक्टर क्या दे रखा है। <clears throat> B vector sir already given है, ये तो आसान सा है, five I cap seven J cap और माइनस का के कैप। इसका प्रोजेक्शन निकालना है ऑन बी, ठीक है, ए ऑन बी फॉर्मूला बता सकते हो? यस सर, क्या ए डॉट बी, किसका मैग्नीट्यूड नीचे है सर, जिसके आगे ऑन लिखा होता है, जिसके ऊपर पूछा था उसका मैग्नीट्यूड नीचे, तो स्टोरी यहीं पे क्या हो जाएगी फिनिश। ए डॉट बी इसका इसके मल्टीप्लाई कर दो सर, पाँच बट्टे रूट तीन, okay, seven by root three, okay, minus one by root three, और डिवाइड में इसका मैग्नीट्यूड सर बी का मैग्नीट्यूड, बी का पाँच का स्क्वायर सर पच्चीस, सात का उनचास और एक का वन, एक का वन, कितना हुआ सर, सात में से एक गया छः, ग्यारह, ये आया ग्यारह बाय रूट तीन, और डिवाइड में क्या बचा, उनचास और एक पचास, पचास और पच्चीस रूट पिछहत्तर, और यहाँ पे आया रूट पिछहत्तर, और रूट पिछहत्तर का मतलब हो गया सर इजी। सर कैसे सर, ये होता है पाँच रूट तीन। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई सर ये हो गया ग्यारह अपॉन में पाँच रूट तीन इंटू रूट तीन, तो ग्यारह अपॉन में पाँच दिया पंद्रह, ग्यारह बटे पंद्रह, ऑप्शन ए। अंकित अब आया भाई तू पकड़ में <laughs> बहुत देर के बाद। सही ऑप्शन क्या हुआ, ए। ए से A one, A one answer आया, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा बढ़िया। मिटा दूँ, ओके, आगे बढ़े, फोर्टीन्थ कर लिया, फिफ्टीन देख लेते हैं। फिफ्टीन में क्या बोल रखा है सर, बोल रखा है कि एंगल निकालना है दो लाइन के बीच में। सर ये कैसी इक्वेशन है, दो एक्स तीन वाई और माइनस जेड। सर हम इसके नीचे कुछ नहीं है तो कितना है, वन वन और वन। हम इसको बी वेक्टर बनाने के लिए याद है तो दो से डिवाइड करेंगे ऊपर भी और दो से डिवाइड नीचे भी, क्योंकि स्टैंडर्ड इक्वेशन वैसी होती है। तो इसको डिवाइड करने के लिए क्या करोगे सर, ये हो जाएगा एक्स बटे में वन बाय टू, क्योंकि दो से इसको भी डिवाइड किया और दो से इसको भी डिवाइड किया। इधर आ जाओ, इसको तीन से डिवाइड करो सर, तीन से डिवाइड करते ये वन और ये भी वन, यहाँ पे कितना हो जाएगा सर, जेड अपॉन में माइनस का वन हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आ जाओ इसके अंदर सेकंड इक्वेशन में, सिक्स एक्स माइनस वाई और माइनस का फोर जेड। इसको कैसे चेंज करोगे सर, इसके नीचे कुछ नहीं है, वन है, कुछ नहीं है, वन है और कुछ नहीं है तो वन है। क्या इसको सिक्स से डिवाइड करोगे? पहले मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख दूँ ताकि तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। याद है ना, इसको ऐसे कन्वर्ट करते थे, y minus y one upon में बी और z minus z one upon में सी, ये इक्वेशन है। इसको चेंज करेंगे तो बताओ छः से ऊपर भी डिवाइड, छः से इधर भी डिवाइड, तो क्या ये x upon में वन बाय सिक्स, ये क्या हो जाएगा y upon में माइनस वन और ये हो जाएगा z upon में minus one by four, minus का वन बाय फोर। अब ख़त्म कहानी, यहाँ से बी वेक्टर निकाल लो सर, इसका जो बी वेक्टर होगा वो क्या होगा सर, वो होगा one by two i cap plus one by three, ओहो one by three J cap और माइनस का के कैप। सर इसका बी वेक्टर क्या होगा सर, जो डिवाइड में होता है वो बी वेक्टर होता है और ऊपर वाला ए वेक्टर, तो इसका आएगा one by six i cap minus का जे और माइनस का one by four k cap, simple. अब तुम्हें क्या करना है, इनका एंगल निकालना है, तो B one sir, B one dot B two, B one dot B two, ठीक है। <clears throat> मुझे बताओ इनका डॉट करवा दो, आई वाला मल्टीप्लाई आई से, तो क्या ये वन बाय ट्वेल्व, ठीक है, जे वाला जे से माइनस वन बाय थ्री, इसकी करोगे तो प्लस का वन बाय फोर आ गया, B one dot B two. अब B one dot B two का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे करता हूँ आगे। <clears throat> B one dot B two का फॉर्मूला क्या होता है sir, magnitude of B one magnitude of B two और यहाँ पे कॉस थीटा, और हमें थीटा ही चाहिए, एंगल चाहिए, और ये किसके बराबर आया सर, इसके बराबर आया सर। एलसीएम आ रहा है बारह, ऊपर आएगा वन माइनस फोर प्लस और यहाँ पे थ्री, <clears throat> तो कॉस थीटा की वैल्यू आएगी सर ये हो गया तीन और एक, अच्छा ये ज़ीरो हो गया, और ज़ीरो के नीचे magnitude of B one, magnitude of B two. Zero से पंगा लिया है ज़ीरो, और कॉस की वैल्यू ज़ीरो कब होती है? नाइन्टी डिग्री पे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ? Ninety degree, D, D four Dholakpur, Dholakpur इसका आंसर होगा। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया, अच्छा क्वेश्चन था, हटा दूँ? ठीक है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे ये तो फिर से वही वर्बल क्वेश्चन है यार, ये है कि नहीं? हाँ सर, कैसे मतलब कॉस नाइन्टी, डायरेक्शन कोसाइन है, direction cosine cos alpha, cos beta और कॉस गामा, नहीं पता? अबे गधेड़ो, ये कितना हो गया कॉस अल्फा, एम क्या हो गया कॉस बीटा, और एन क्या हो गया हमारा कॉस गामा। वैल्यू पुट करो, आंसर लो। कॉस नाइन्टी कितना होता है सर? जीरो। ये कितना होता है कॉस पैंतालीस, वन बाय रूट टू। सारी कहानी किसकी थी? <clears throat> कॉस पैंतालीस, कॉस एक सौ पैंतीस की। सर इसको कैसे लिख लो? नब्बे प्लस पैंतालीस, ठीक है सर लिख लिया। अब मुझे बताओ नब्बे प्लस कौन सा क्वाड्रेंट हो गया? ये फर्स्ट <clears throat> सर नब्बे प्लस हो गया सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस कैसा होता है सर? नेगेटिव। नाइन्टी इसको चेंज करेगा तो यस, तो this will be sine forty five, बोले तो माइनस का वन बाय रूट टू हो गया आंसर, यानी नेगेटिव जीरो ए और ये <clears throat> ऑप्शन क्या हो गया ए, बोले तो ए फॉर अंकित टॉपर है <laughs> ए वन, ए वन भाई बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है ना, आसान था। नेक्स्ट सेवनटीन्थ की ओर बढ़ जाते हैं भाई। प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी <clears throat> है ना, बहुतों को प्रोबेबिलिटी से डर लगता है <laughs> बट ये है आसान। क्या पूछा था sir? P B by A था। सर क्या है ये, इसका फॉर्मूला क्या होता है? अबे इसका इंटरसेक्शन ऊपर और डिवाइड बाय ए। तो सर सुपर इजी है, दोनों ही गिवन है, ए इंटरसेक्शन बी और बी इंटरसेक्शन दोनों की सेम वैल्यू होती है। सर ये दिया है सेवन बाय टेन, ए की वैल्यू कितनी रखी है फोर बाय फाइव, कितना आंसर हुआ sir? Seven by ten, five by four divide by two यानी seven by eight, seven by eight. कौन सा ऑप्शन है? सी। जानते हो तुम्हें क्या करना है? यस, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। नेक्स्ट सेवनटीन्थ कर लिया, एटीन्थ देख लेते हैं। एटीन भी प्रोबेबिलिटी सही है, ओके ठीक है। ए कितना दे रखा है हमें? वन बाय थ्री, बी कितना दे रखा है? वन बाय फोर। हमें निकालना है, हमें निकालना है, हम्म, हमें निकालना है P B dash slash A, है ना, P B dash slash A. Formula क्या होगा सोच के बताओ। सर ये हो जाएगा B dash intersection A divide by probability of A.
है कि नहीं? क्या ए की प्रोबेबिलिटी पता है? सर पता है, ए की प्रोबेबिलिटी हमें पता है। हमें क्या निकालना पड़ेगा सर? इंटरसेक्शन। अब इसका भी फॉर्मूला होता है, लिखवाया था, बुक में भी है। इसका क्या फॉर्मूला क्या था sir? Probability of A minus probability of A intersection B, है कि नहीं? और नीचे क्या बच जाएगा? Probability of A, probability of A. <clears throat> तो ए की प्रोबेबिलिटी पता है, हाँ। सारा खेल किसके लिए रह गया सर? इंटरसेक्शन के लिए रह गया। और ये दोनों कैसे इवेंट हैं? इंडिपेंडेंट। अब बहुतों को पता होगा इंडिपेंडेंट इवेंट कौन होते हैं सर। इंडिपेंडेंट मतलब ए इंटरसेक्शन बी। कैसे निकालते हैं intersection B? Sir A intersection B निकालना है, आसान है, मैं यहाँ पे ब्लैक कर लेता हूँ। जैसे ही आपको ए इंटरसेक्शन बी निकालना है, इसका मतलब आप ए की मल्टीप्लाई किससे करने वाले हो? बी से करने वाले हो, क्योंकि दोनों इंडिपेंडेंट इवेंट है। तो बताओ, यानी one by three into one by four, that is one by twelve. ये किसकी वैल्यू है सर? ये वैल्यू होगी हमारी ए इंटरसेक्शन बी की। आए कि नहीं आए समझ में? ओके सर, नोट डाउन। तो बताओ चलो, <clears throat> वन बाय ए की वैल्यू है one by three, one by three. Intersection कितना निकाला हमने? One by twelve. ए कितना है हमारा सर? ए है हमारा वन बाय थ्री। एलसीएम लो, सॉल्व करो, you will get your answer. LCM sir यहाँ पे कितना आएगा? बारह। ये कितना हो जाएगा? फोर माइनस वन अपॉन में वन बाय थ्री। ऊपर बचेगा sir three by twelve, three by twelve, और ये हो जाएगा सर थ्री बाय वन, ये आ जाएगा थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व। आंसर आया सर हमारा three by four, three by four answer आया हमारा। ठीक है, आया कि नहीं आया समझ में? तो ऑप्शन कौन सा हो गया? सी ऑप्शन है भाई इसका, option number C, C for Chanakya, है कि नहीं? चलो भाई <clears throat> लास्ट पार्ट पे आ गए भाई, उन्नीसवें पे आ गए। तो बोला असर्शन रीजन है, रीजन तो तुम्हें दिख ही रहा होगा, सही है, ये तो किंग प्रॉपर्टी है, है ना, ये तो हमारी किंग प्रॉपर्टी है, तो ये तो सही है, रीज़न तो सही है। अब बस इसको सॉल्व करके देख लेते हैं ये सही बोल रहा है या नहीं। इसके लिए मैं अलग पेज ले लेता हूँ, है ना, मुझे लगता नहीं है कि इसमें ये हो पाएगा, तो वैल्यू मैं देख लेता हूँ। <clears throat> Under root ten minus x, दो से आठ, और यहाँ पे रूट एक्स, इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए? तीन। तो मैं इसको अगले पेज पे सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। तो चलो यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। क्या लिखा हुआ था? टू से eight under root ten minus x, और यहाँ पे रूट एक्स, और यहाँ पे प्लस में अंडर रूट टेन माइनस एक्स ऐसा था। और प्रॉपर्टी कौन सी लगानी थी, किंग प्रॉपर्टी। तो सर यहाँ पे जो वैल्यू वो पुट कर दो, कौन सी sir, upper plus lower minus x, upper plus lower sir ten हो जाएगा, sir ten minus x put कर दो, कर दिया। ये भी कितना हो जाएगा sir, ten minus x plus ये कितना होगा सर, ये भी same ten minus ten minus x, ठीक है, ठीक है सर, सॉल्व कर दो सर, कर देते हैं। दस में से दस गया जीरो और यहाँ बचेगा सर एक्स, नीचे क्या बचा रूट टेन माइनस एक्स, और ये कितना बचा, तो सर ये बचा रूट एक्स। <clears throat> तो मान लेता हूँ ये आई था, आई को सॉल्व किया मैंने, और ये भी किसके बराबर है, आई के बराबर है। तो आई की दो वैल्यू आ रही है सर, आई एक था हमारा जीरो से लेके, सॉरी जीरो नहीं है, दो से लेके आठ root ten minus x upon में रूट एक्स प्लस का रूट टेन माइनस एक्स। जब हमने इसमें प्रॉपर्टी लगाई तो ये कहाँ पहुँच गया सर, दो से आठ, और ये कितना हो गया सर, ऊपर हो गया रूट एक्स और नीचे हो गया रूट टेन माइनस एक्स और प्लस का रूट एक्स, है कि नहीं। हाँ, अब सर इन क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को ऐड कर दो, आई और आई मिलके कितना बना देंगे सर, सर ये बन गया टू आई, जोड़ दो सर। सर जैसे ही जोड़ने जाओगे दोनों के एलसीएम सेम है, दोनों की वैल्यू सेम है, दोनों का एलसीएम सेम आएगा, यानी दोनों वैल्यू सेम रख देते हैं सर, रूट एक्स और टेन माइनस एक्स, एलसीएम ले लो सेम, तो इन दोनों वैल्यू को जोड़ दो। यहाँ पे सर था रूट टेन माइनस एक्स और प्लस का रूट एक्स। क्या इसको मैं इसको काट सकता हूँ? हाँ सर, दोनों वैल्यू सेम ही है, तो ठीक है सर। यहाँ पे कितना बचा सर, कुछ भी नहीं, वन बचा, और यहाँ से दो से लेके आठ, और वन का इंटीग्रेशन सर एक्स, लिमिट कहाँ से कहाँ सर, दो से लेके आठ। क्या करोगे, upper limit minus lower limit, आठ में से दो गया, कितना आया सिक्स सर, लेकिन ये दो आई है, तो आई की वैल्यू सर कितनी हुई, तीन। आई की वैल्यू कितनी हो गई, तीन। क्या वो यही कह रहा था? हाँ सर, पीछे भी वो कह रहा था आई की वैल्यू कितनी लेके चलनी है, तीन लेके चलनी है। तो असर्शन और रीज़न दोनों कैसे हो गए, ट्रू। दिखाता हूँ मैं तुम्हें पिछले, पिछले में क्या बोल रखा था। हाँ <clears throat> इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है सर, तीन, ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है, बोथ ट्रू, ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, option number A, option A R is the correct explanation of A, बिल्कुल सही जवाब हटा दूं, ठीक है। ऑप्शन लास्ट, लास्ट क्वेश्चन है भाई हमारा सेक्शन ए का, फिर उसके बाद हम <clears throat> देखते हैं क्या बोल रखा है कि पहले रीज़न देख लें। पहले रीज़न में तो सीधा फॉर्मूला लिखा हुआ है मेरे ख्याल से, let E and F be the two events With random experiment then F slash E का फॉर्मूला होगा ई इंटरसेक्शन एफ और बिल्कुल सही रीज़न तो बिल्कुल सही जवाब है भाई, फॉर्मूला तो उन्होंने बिल्कुल सही लगाया। अब देखते हैं कि असर्शन भी सही है या नहीं। बोला two coins are toss simultaneously, एक साथ दो कॉइन उछालेंगे तो सैंपल स्पेस लिखवा दो पहले तो, हेड हेड टेल टेल, और क्या हो सकता है हेड टेल और टेल और हेड, ठीक है। Probability of getting two head, एक मैं इवेंट ई मान लेता हूँ जिसमें मुझे क्या चाहिए टू हेड, दो हेड आने की क्या प्रोबेबिलिटी तुम बताओगे मुझे। दो हेड तो सर एक ही है, एच और एच, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी हुई सर, इसकी हुई वन बाय फोर, चार में से एक ही प्रोबेबिलिटी है। एक एफ इवेंट मान लेता हूँ और ये क्या बोल रखा है at least one head, at least one head, one head, at least one head, एक हेड आने की क्या प्रोबेबिलिटी, कम से कम एक हेड, तो दो हेड भी आ सकते हैं, आ सकते हैं, दोनों टेल हो सकते हैं, नहीं सर एक हेड तो होना ही चाहिए, दोनों हेड वाले होंगे, हेड टेल वाला होगा और टेल और हेड वाला भी होगा। तो कितने हुआ sir, three out of four, three out of four. और ये क्या बोल रखा है कि इसका आंसर कितना आ रहा है, तीन। याद है, या तो यहाँ पे गिवन that होता था, गिवन that, अगर गिवन that लिखा हो या इट इज़ नोन that लिखा हो, इसका मतलब सर कुछ याद आया? हाँ सर याद आ रहा है, याद आ रहा है। क्या याद आ रहा है? याद ये आ रहा है सर, इसका मतलब होता था कि जो गिवन के बाद लिखा है वो इवेंट स्लैश के बाद लिखा जाएगा, वो इवेंट स्लैश के बाद लिखा जाएगा। At least one head slash के बाद आएगा, क्यों? क्योंकि गिवन that के बाद लिखा हुआ, ये हो चुका है, है ना, ये इवेंट हो चुका है, अकर्ड हो चुका है। तो ठीक है sir, E slash F, F ऊपर नहीं आया, क्यों नहीं आया सर? क्योंकि ये इवेंट हो चुका है। फॉर्मूला क्या होता है sir, E intersection F upon में प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ। क्या एफ की प्रोबेबिलिटी हम निकाल चुके हैं? हाँ सर। अब E intersection F, sir E और एफ में कॉमन बताओ सर, इसमें तो एक ही एच है, दोनों एच एच एक ही इवेंट है, एच और एच, और इसमें भी क्या है एच और एच, दोनों में कॉमन पार्ट कितना है सर वन, तो इसमें भी कितना कॉमन पार्ट है sir one out of four. F की प्रोबेबिलिटी सर कितनी है थ्री आउट ऑफ फोर, फोर से फोर गया, आंसर कितना आया वन बाय थ्री। यानी सर ये भी सही है और ये भी सही है, both assertion and reason are true. सही ऑप्शन हुआ हमारा बोथ आर ट्रू।
Both are true, both are true. आई कि नहीं आई बस में? ये हमारा सेक्शन ए क्या हो गया बच्चे, पूरा का पूरा डिस्कस हो गया। कैसा लगा मुझे बताना। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन किसको डिस्कस करेंगे, बी को, फिर सी को, फिर डी को, और फिर लास्ट में केस स्टडी सेक्शन ई को डिस्कस कर लेंगे, केस स्टडी, है ना। छोटी वीडियो बनाइए ताकि हम इसको जल्दी जल्दी ख़त्म करके नेक्स्ट वीडियो बनाएं, ठीक है ना। ओके बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।